हेलो स्टूडेंट, तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे Maxima एंड minima का बारे में। ये अपना न्यू चैप्टर है। तो देखिए, आपको Maxima एंड minima की बात कर ले तो देखिए ये अपने पास छोटा सा वर्किंग रूल है जो हमको छः पॉइंट से हमने नोट कर लिया इसको। ओके, तो छः स्टेप काम करेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और एक बहुत प्यारा सा और काफ़ी फेमस क्वेश्चन अपन लिया, एग्जाम में ये क्वेश्चन काफ़ी मर्तबा आ चुका है। Maxima एंड minima की बात कर ले तो आपको कोई भी क्वेश्चन दे, रूल याद रखें, काम हो जाएगा आपका। रूल लेकिन पता होना चाहिए। और पाँच से दस मरतबा इस क्वेश्चन को बनाएं, पक्का आ जाएगा। ओके, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी फेमस क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, पहले रूल जान लेते हैं कहता क्या है। देखिए स्टूडेंट, पहले कहता finding maxima and minima of a function f of x y. देखिए, अगर आपको Maxima एंड minima निकालना है तो हमारे पास कोई फंक्शन है एफ ऑफ एक्स वाई, मतलब एक्स वाई में कोई फंक्शन है। क्या था पहला, डेल एफ बट्टा डेल एक्स निकाले, डेल एफ बट्टा डेल वाई। एक्चुअल में जो है पहले फंक्शन हम लोग लेट कर लेंगे, एफ ऑफ एक्स वाई में लेट कर लेंगे जो हमारा दिया गया होगा, कोई भी इक्वेशन दिया होगा, उसमें हम डेल एफ बट्टा डेल एक्स निकालेंगे और डेल एफ बट्टा डेल वाई निकालेंगे। ये कर लिया, बहुत अच्छी बात है। सॉल्व द इक्वेशन, इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, जीरो के बराबर करेंगे, जो ये निकालेंगे ना उसको जीरो के बराबर करेंगे, दोनों को जीरो के बराबर करेंगे, वहां से एक पॉइंट निकलेगा, वहां से हम लोग एक पॉइंट निकालेंगे जिसका नाम होगा क्रिटिकल पॉइंट्स। अभी क्वेश्चन बनाएंगे, पूरा क्लियर, पक्का पूरा क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। उसके बाद फाइंड आर बराबर का डेल टू एफ बट्टा डेल एक्स स्क्वायर, एस बराबर में डेल टू एफ बट्टा del y, del x into del y, और ये सब किस पॉइंट पर, अभी जो हम पॉइंट निकालेंगे ना क्रिटिकल पॉइंट, या फिर इसको स्टेशनरी पॉइंट भी कहते हैं, तो उसी पर अपन क्या करेंगे, इसको निकालेंगे। अभी क्वेश्चन बनाएंगे तो बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अगर हमारे पास इसके बाद जो है आर हम देख लेंगे क्या आता है, आर आपको जीरो से देखिए यहाँ पर दो लेस देन है, मतलब जीरो से छोटा आ गया। अब R T minus S square निकालेंगे, अगर वो जीरो से बड़ा आ जाता है तब हम बोलेंगे मैक्सिमम होगा किस पॉइंट पर, ए और बी पॉइंट पर, ए और बी पॉइंट पर, जो अपना स्टेशनरी या फिर क्रिटिकल पॉइंट होगा। एंड तब बोलेंगे हम लोग इसको क्या, मैक्सिमम वैल्यू होगा for f of x y के लिए, और उसमें हम लोग पुट करेंगे ए और बी और अपना मैक्सिमम वैल्यू निकल जाएगा। अगर ये कंडीशन है तो यहीं पर होल्ड हो जाएगा। अगर इसको फॉलो नहीं करता, इसको फॉलो किया, आर पॉजिटिव हुआ, जीरो से बड़ा हुआ, और ये क्या होता आपको ग्रेटर देन होता, R T minus S square की बात करते, तो f of x y will be minimum होगा, वो भी ए बी पॉइंट पर। तो ये काफ़ी आसान सा आपको छोटा सा वर्किंग है, ठीक है। आप वर्किंग को जरूर एक मरतबा नोट कर ले, स्क्रीनशॉट ले ले, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ओके, फाइंड द मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यूज ऑफ ये वाला फंक्शन है, जहां याद रहे x not equal to zero, y not equal to zero, x plus y not equal to zero. ये इसलिए क्योंकि अगर x जीरो हो गया तो ये जीरो हो जाएगा, y जीरो तो जीरो, तो ये पूरा फंक्शन ही जीरो बन जाएगा, इसीलिए इसको ऐसा किया गया।
बोलता है, मैं मान लिया एफ ऑफ एक्स वाई बराबर का ये जो फंक्शन दिया गया ना उसको मान लिया गया, क्लियर। उसके बाद ये जो है हमारा ये एफ ऑफ एक्स वाई बराबर में इसको गुना कर दिया ताकि अपने सुविधा के अनुसार काम करेंगे। ओके, आइए आगे इसमें अपन क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, बड़ी प्यारी सी चीजें। आगे अपना कहता है डेल एफ बट्टा भाई डेल एक्स निकालो, पहला number step first del F बट्टा डेल एक्स। मैंने आया और यहां से अब जो है हम लोग डेल एफ बट्टा डेल एक्स निकालना स्टार्ट। ये लीजिए डेल एफ बट्टा का डेल एक्स स्टूडेंट बड़ी प्यार से निकालेंगे अपन, डेल एफ बट्टा डेल एक्स, डेल एफ बट्टा डेल एक्स, ये रहा ये रहा ये रहा, मतलब एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियली डेरिवेटिव वाई कांस्टेंट है, मतलब three x square y square minus का चार x cube y square minus का, यहां पर याद रहे ये थ्री एक्स स्क्वायर बन जाएगा, क्या चीज, three x square y cube. एक चीज याद रखें मेरे स्टूडेंट, यहां पर y कांस्टेंट है, एकदम प्यार से काम करेंगे, बिल्कुल प्यार से काम करेंगे। एंड डेल एफ बट्टा का डेल वाई इस्तेमाल करेंगे, डेल एफ बट्टा का डेल वाई। आइए अगर हम इसे y के रिस्पेक्ट में करते तो x, x कांस्टेंट की तरह काम करेगा। आइए y के रिस्पेक्ट में करते, इसका u मतलब है कि आप एक्स क्यू को रहने दीजिए, y स्क्वायर का टू वाई, मतलब मैंने ऐसा ऐसा लिखा, ऐसा थोड़ी थोड़ी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। एंड यहां पर देखिए ये माइनस का, ये आपको x का पावर चार रहेगा, ये वाई स्क्वायर है मतलब आपको टू वाई, मतलब हमारा ये टू वाई बन चुका है। एंड माइनस का ये एक्स क्यू तो रहेगा, लेकिन वाई क्यू का, वाई क्यू का three y square, three y square, तो अपन यहां पर लिख दें थ्री वाई का स्क्वायर। मामला कहीं पे गड़बड़ आ रहा है नहीं ना, अगर गड़बड़ा जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। फिलहाल देखिए अपने को स्टेप टू कहता भाई इसको जीरो के बराबर करो, क्या चीज, जीरो के बराबर करो। अपन आया जीरो के बराबर किया। देखिए अब हम लोग, अगर हम लोग डेल एफ बट्टा डेल एक्स को जीरो के बराबर करते तो आप क्या बोलेंगे, अब बोलेंगे कि ये जो ऊपर वाला पार्ट है ना वो सब जीरो के बराबर होगा। आइए कर लेते हैं, मतलब three x square y square चार x cube y square three x square y cube, ये बराबर का जीरो। Is clear. अब ये पार्ट क्लियर हो चुकी है। मैं यहां से कॉमन ढूंढूं क्या है क्या है क्या है, इसमें एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, यहां पर भी एक्स स्क्वायर कॉमन लीजिए, फिर बाद में खेलेंगे क्या होगा। X square y square common, three minus का चार एक्स वाई स्क्वायर कॉमन में, यहां पर क्या बचा, यहां पर आपको थ्री बचा, एक्स स्क्वायर कॉमन में वाई बराबर का शून्य। इस वाले पार्ट को जीरो में भेजिए, ये माइनस कॉमन ले लीजिए, मतलब आपको ये माइनस का चार x minus three y equal to का जीरो, मतलब चार x plus three y equal to का जीरो। मैंने इसे इक्वेशन वन का नाम दे दिया। बड़ी प्यारी सी चीज आ चुकी है यहां से स्टूडेंट, राइट। आगे अपन काम करने वाले हैं कि ये तो आ चुका है, मैं अब इसको देखिए ना सेकेंड स्टेप कहता हूं, जीरो के बराबर करें वाई वाले को, याद रहे मैक्सिमा एंड minima पे इसी तरीके से बनाना, और क्वेश्चन बहुत फेमस है। फिलहाल देखिए हम यहाँ पर एंड अगर बात कर लूँ डेल एफ बट्टा डेल वाई को अगर जीरो के बराबर करते हैं स्टूडेंट, तो ये वाली जो पार्ट होगी ना, ये वाली, इसको जीरो के बराबर करना है। टू एक्स क्यू वाई माइनस का टू एक्स का पावर चार वाई माइनस का three x cube y square बराबर का जीरो। क्लियर है। अब अपने को क्या करना है, यहां से x, अब कॉमन क्या है भाई, यहां एक्स क्यू, यहां एक्स क्यू कॉमन ले लीजिए, बाद में देखेंगे क्या होगा। यहां पर y कॉमन है, y कॉमन लीजिए, ये two, only two, only two, और ये माइनस का ये कितना बचेगा, ये टू एक्स बचेगा, बिल्कुल टू एक्स, ये माइनस का थ्री वाई स्क्वायर मतलब थ्री वाई बचा और बराबर का शून्य। यहां पर अगर मैं बात कर लूं, ये तो जीरो में भाग लग गया, ये पार्ट बचा, मतलब टू एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर का टू, राइट। अरे भाई इसमें भी तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा ना, राइट। ये अपना इक्वेशन का टू बन चुका। अब चलिए वन टू के साथ काम करते हैं और यहां से हम लोग स्टेशनरी पॉइंट मतलब क्रिटिकल पॉइंट निकालते हैं। देखिए यहां पर कहता भैया वैल्यू निकालिए एक्स वाई का, जो हमारा होगा क्रिटिकल पॉइंट्स, और इसी क्रिटिकल पॉइंट पे ये भी काम, ये भी काम, ये भी काम, सबको काम करेंगे, बड़ी प्यार से काम करेंगे, धीरे धीरे काम करेंगे। देखिए एंड अब अपने को क्या चाहिए, क्रिटिकल पॉइंट। नाउ अपन क्या करते हैं, क्रिटिकल पॉइंट के लिए, क्रिटिकल पॉइंट के लिए काम करते हैं, क्रिटिकल पॉइंट के लिए पॉइंट्स, ओके। फिलहाल देखिए स्टूडेंट, अगर हम लोग क्रिटिकल पॉइंट्स अगर अपन निकालते हैं, क्या करें, क्या करें, ये वाले को सॉल्व कर लीजिए। तो क्रिटिकल पॉइंट्स के लिए क्या करते हैं, solve the, solve the equation, equation one and two. देख लीजिए, मैं तो बोलूँ ना इन दोनों को घटा दो भाई, three y three y cancel, मतलब चार एक्स माइनस का दो x, three y three y cancel, ओह ये मामला। अच्छा यहाँ पे three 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 three, yes, तीन माइनस का दो मतलब आपको एक, टू एक्स बराबर का एक, एक्स का मान एक बट्टा का दो। देखिए कितनी प्यारी सी चीज आ चुकी है, आ चुकी है ना, बिल्कुल आ चुकी है। आगे वाले में क्या काम करें, आगे वाले मैं बता दूं, मैं बता दूं, ये किसी में पुट कर ले, यहाँ पे दो बैठा हुआ, दो में पुट कर लीजिए। हमने क्या from equation two, from equation two में अगर आ गए स्टूडेंट तो आप यहाँ पे कहेंगे ये टू गुने का वन बट्टा टू, थ्री वाई बराबर का टू, दो दो कैंसिल, मतलब उधर गया थ्री वाई बराबर का दो माइनस का एक, थ्री वाई बराबर का एक, तो वाई का मान एक बट्टा का तीन। ये जो आया स्टूडेंट, ये वाई का वैल्यू, ये एक्स का वैल्यू आ चुका है, बड़ी प्यारी सी चीज आ चुकी है। यही तो क्रिटिकल पॉइंट है। यस, अपना जो क्रिटिकल पॉइंट या फिर स्टेशनरी जो पॉइंट निकला या ये पॉइंट्स क्या निकला, क्या निकला मुझे ये बताइए। ये निकला वन बट्टा का टू और एक वन बट्टा थ्री। इसी पर ये ए बी जो काम कर रहा है ना स्टूडेंट, यहाँ पर ए बी जो काम कर रहा है ना, ए बी, यही ये वैल्यू निकाला अपन और इसी पर अपन काम करेंगे आगे। अपन को जो है आर निकालना यही ना, तो आर के लिए क्या करेंगे, डेल टू एफ बट्टा del x square, right, S के लिए टू के लिए ये काम करते हैं। और इसी पॉइंट पर एट ए बी पॉइंट पर हमारा जो ए बी जो काम कर रहा है ना, ये वन बट्टी का टू और वन बट्टा का थ्री, इसी पॉइंट पर स्टूडेंट अपने को काम करना। आते हैं हम लोग फाइंड करते हैं चौथा नंबर स्टेप पे आर निकालते हैं। फिलहाल आर कैसे निकाले, बिल्कुल आसान है। डेल टू एफ बट्टा डेल एक्स स्क्वायर मतलब डेल बट्टा का डेल एक्स और डेल एफ बट्टा का डेल एक्स। मैंने कोई गड़बड़ किया? बिल्कुल नहीं स्टूडेंट, ये जो है ना वापस से यही बनने वाला है, मजा आएगा अभी देखिए तो सही, मैं मजा ला रहा हूं ना, आप बिल्कुल टेंशन ना ले। ये डेल बट्टा का डेल एक्स, डेल एफ बट्टा का डेल एक्स का वैल्यू अपने पास ऊपर में बैठा हुआ है। आइए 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 उसको नोट करिए और फिर काम करिए। Three x square y square चार x cube y square minus का three x square y cube हो चुका है, ये ये हो चुका है, आ चुका है यहाँ पर। बड़ी प्यारी सी चीज़ है। मैं इसको अब ऊपर नोट करता हूँ, मैं ऊपर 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 इस गली में, इस गली में थोड़ा ये क्वेश्चन बड़ा होता है लेकिन सात नंबर का पूछ सकता है, सात नंबर का, हल्के में नहीं लेना दोस्त, हल्के में नहीं। अब यहां पर देखो ये आर का वैल्यू अभी नहीं आया, अभी इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करनी है, हो जाएगी, मैं करता हूं ना। देखिए अगर एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो क्या लिखेंगे, y कांस्टेंट है, इसका भी ख्याल आपको रखना है यहाँ पर, y, y कांस्टेंट है और तीन दूनी का, मैं डायरेक्ट लिखूं ना, डायरेक्ट हम लोग तो समझदार हो चुके, तीन दूनी का छः x, six x y square minus का यहाँ पर चार तिया बारह एक्स और ये वाई स्क्वायर। अब देखिए यहां पर ये जो पार्ट है तीन दूनी छः एक्स और ये अपना हो चुका वाई क्यूब, ओके, ये आर निकल चुका है यहां से। अब आर निकल गया, दिक्कत क्या है, अभी नहीं, किस पॉइंट पर, ए बी पॉइंट पर, ए बी पॉइंट पर काम करेंगे, मतलब वन बट्टा टू और वन बट्टा थ्री पे काम करेंगे। ओके, तो स्टूडेंट are निकल चुका, अपना एक काम हुआ, एस निकालना बाकी है, निकाल लेंगे, चिंता नहीं करने का, एस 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 निकालेंगे। लेकिन मैं तो बोलूँ ना, क्या बोलूँ, पहले ए बी पॉइंट के लिए काम कर लेते हैं। एट वन बट्टा टू वन बट्टा थ्री पर मैं लिख दूं एट एट एट। अब हम लोग वन बट्टा टू वन बट्टा थ्री पर आर का वैल्यू देखिए तो क्या है, छः इंटू वन बट्टा टू वन बट्टा नाइन। मैंने नाइन कहां से लिखा पता है, y के जगह पे रखा वन बट्टा थ्री, वन बट्टा थ्री इज वन बट्टा नाइन स्क्वायर है।
बारह, वन बट्टा टू, ओ सॉरी सॉरी, नहीं नहीं सही सही है, वन बट्टा टू एक्स के लिए, और वाई स्क्वायर का वन बट्टा नाइन, माइनस का छः, वन बट्टा टू, वाई क्यू की जगह पे वन बट्टा का तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस मैंने एक साथ काम कर दिया स्टूडेंट। काटिए काटिए, काटने में गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। ये दो तिया का छः, तीन तिया नौ, दो छक्के बारह, ओ हो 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 हो, गड़बड़ तो नहीं हुआ, नहीं हुआ। अब देखिए दो छक्के, अच्छा मैंने दो छक्के बारह और ये तीन दूनी का छः, तीन तिया नौ। अब यहाँ पर, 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 ओके ओके ओके, एक चीज, अच्छा ये यहाँ पर एक मामला गड़बड़ा गया था। देखिए देखिए देखिए, ये चार एक्स क्यू था ना, चार तिया बारह एक्स स्क्वायर होगा, ये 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 वन बट्टा का चार बनेगा, इसको वन बट्टा चार काटे ना अपन, अपन काटे ना, चार तिया का बारह, कितना मतलब है, चार तिया का बारह, तीन तीन कैंसिल, अच्छा सॉरी तीन तिया नौ, यहाँ तो एक, एक तीन बच जाएगा, ये दो तिया का छः, तीन नमा सत्ताईस। आइए नॉर्मल सा कटिंग है, एक बट्टा तीन, एक बट्टा तीन और माइनस का एक बट्टा नौ, आप इन दोनों को उड़ाइए, मतलब आर का वैल्यू जो हो चुका है स्टूडेंट कितना आया, आप बोलेंगे आर का वैल्यू माइनस का एक बट्टा नौ आया, यही ना। हाँ मैं यहां से इसको अच्छा अच्छा से लिखते हैं, अच्छे से लिखते हैं। आर का वैल्यू जो आया वो आया अपना एक बट्टा का नौ। क्या आर का मान क्या आया, बोला था जीरो से अगर छुटकिनमा हो, छुटका, इसका यू मतलब है जीरो से छोटा है ना, बिल्कुल है। हम्म, अगर ये ऐसा हो जाता तो मैक्सिमम वैल्यू होगा, नहीं हुआ तो, लेकिन एक कंडीशन हो रहा तो मुझे लगा इसी पे आएगा। फिलहाल देखिए ये अपना जो है जीरो से, जीरो से जा उल्टा लिख दिया क्या, जीरो से क्या है, जीरो से क्या है, जीरो से, जीरो से, जीरो से, जीरो से छोटा है, एक हुआ। मुझे कहता है भाई साहब आर तो निकाल लिया आपने, एस निकालिए, मैं भी एस निकालूं, कौन पॉइंट पे, ए बी पॉइंट पर, टी भी निकालूंगा। अब भाई आप ये निकाल क्यों रही है, इसके लिए, इस गधों के लिए काम करना है बच्चों, ये निकालेंगे पता चलेगा भाई क्या होगा, इसीलिए इतना काम करना पड़ रहा है। आर निकला, एस चलते हैं। अब एस निकालेंगे तो आप लिखेंगे डेल टू एफ बट्टा का डेल एक्स और ये डेल वाई, क्लियर है। अब मैं लिख दूं डेल बट्टा का डेल एक्स और यहां पर डेल एफ बट्टा का डेल वाई। ये जो आया क्या आया, अभी कुछ नहीं आया, अभी आनी बाकी है दुनिया, अभी इसकी पूरी बाकी है। डेल बट्टा का डेल एक्स, मैं डेल एफ बट्टा डेल वाई का वैल्यू यहां पुट करता हूं। देखिए बड़े इज्जत के साथ पुट करूंगा ताकि आपके साथ कोई बेईमानी ना हो। टू एक्स क्यू माइनस का टू एक्स का पावर चार वाई माइनस का three x cube y square, ये बड़ी प्यारी सी चीज है। मैं एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर लूं भाई, कर दूं तो करो लो, दिक्कत क्या है। यहां देखिए मैं एक्स के रिस्पेक्ट में करूं तो आप बोलेंगे तीन दूनी का छह एक्स वाई माइनस का चार दूनी आठ एक्स वाई, तीन तिया नौ x square y square at किस पॉइंट पर, देखो स्टूडेंट यहां पे हम उसी पॉइंट पे काम करेंगे जो हमारा क्रिटिकल पॉइंट है, वन बाई टू एट वन बट्टा टू और वन बट्टा थ्री पे ही काम करेंगे, चेंजिंग नहीं।
आइए फाइनली एस बराबर में स्टूडेंट हमारे पास छः गुने का वन बट्टा टू गुने का वन बट्टा थ्री माइनस आठ वन बट्टा टू वन बट्टा थ्री माइनस का नौ वन बट्टा टू मतलब वन बट्टा का चार और वन बट्टा का नाइन, नाइन नाइन को घर भेजिए, दो चौकी आठ करिए, और क्या है मेरे पास, ओ हो हो, ये दोनों कैंसिल, तीन दूनी का छः, मामला गड़बड़ाया तो नहीं, अगर गड़बड़ाया तो गया, ओ हो हो, अच्छा एक्स के रेस्पेक्ट में किए थे, जा पूरा मामला गड़बड़ा दिए क्या, एक्स के रेस्पेक्ट में, ये ये तीन दूनी छः एक्स स्क्वायर ना, आ हा हा हा, ये चार दूनी आठ एक्स क्यू, यू गड़बड़ गड़बड़, तो मेरा ये मामला गड़बड़ा जाएगा स्टूडेंट। मैं फिर से लिख दूं, लिख देता हूँ, लिख देता हूँ छः वन बट्टा का चार, दो का स्क्वायर वन बट्टा चार, वन बट्टा थ्री आठ, वन बट्टा का आई एक्स है वन बट्टा आठ और वाई वन बट्टा का थ्री माइनस नौ वन बट्टा का चार और वन बट्टा का नाइन। देखिए मैं इस गली में अटकाया, भटकना नहीं है, अपनी गली, ये कम दिख रहा होगा बट मैं आपको यहाँ पर लिखता हूँ, देखिए सही, देखिए तो सही, ये अपना कितना है जी, एक बट्टा का चार है ना, एक बट्टा चार है ना, काटिए काटिए काटिए, दो दूनी चार, दुतिया छः, तीन तीन कैंसिल, मतलब यहाँ पर एक बट्टा दो इसका आठ आठ कैंसिल, मतलब एक बट्टा का तीन और ये नौ नौ कैंसिल, एक बट्टा का चार। अब मामला आगे बढ़ाते हैं, ये चार तिया बारह, बिल्कुल बारह, अपना बारह, दो छक्के बारह, मतलब यहाँ तीन चौका बारह, मतलब चार और चार तिया बारह मतलब तीन। देखिए ऊपर में कितना बचता है, छः छः, ओ my God, छः माइनस का सात मतलब माइनस एक बट्टा का बारह, माइनस एक, एक, एक बट्टा का बारह, एस निकला अभी, एस निकला, टी बाकी है, टी बाकी है, इसे निकालना। ओहो मामला नहीं गड़बड़ाया, अभी टी निकालना बाकी है स्टूडेंट। एंड अपन जो है एंड टी के लिए काम करेंगे। टी क्या कहता है, ये टी बराबर में del two F, del two F बट्टा का डेल वाई का स्क्वायर, राइट। अभी पूरी काम बाकी है, अपनी मंजिल बाकी है, अभी टी निकालना बाकी है। मैं बोलूं डेल टू एफ बट्टा, ओहो मंजिल तो बाकी नहीं आ गई। टी के लिए वाई को, वाई को, वाई को, वाई के रेस्पेक्ट में देखिए ना, डेल टू एफ बट्टा डेल वाई स्क्वायर, अगर डेल एफ बट्टा डेल वाई है उसको वापस से वाई के रेस्पेक्ट में आइए, ये बन जाएगा तीन दूनी का, आ, मामला गड़बड़ा जाएगा नहीं पांडे जी, ये जो बनेगा टू एक्स क्यू वाई का वन, वाई के रिस्पेक्ट में हो रही है, माइनस का टू एक्स का पावर चार वाई का वन, माइनस का थ्री एक्स क्यू वाई, ओ हो हो यहाँ वाई स्क्वायर है, तीन दूनी का छः, छः, मैं लिखूं यहाँ पर छः एक्स क्यू है ना, वो रहेगा वाई के रिस्पेक्ट में, एक्स कांस्टेंट है, वाई स्क्वायर का वाई, किस पॉइंट पर? वही पॉइंट पर बचपन वाला पॉइंट कौन है? क्रिटिकल पॉइंट वन बट्टा टू, वन बट्टा टू, वन बट्टा टू और वन बट्टा थ्री वाले पॉइंट पर। आइए इस पॉइंट पे इसको काम करते हैं। P equal to, P equal to का टू गुने वन बट्टा आठ, दो तिया छः दूनी आठ। अरे भाई छः दूनी आठ कब से होने लगा, ये अलग कहा रहा है, ऐसा ना सोचिए मेरे दोस्त। ये वन बट्टा, अरे भाई रे भाई, ये तो अपना सोलह बनेगा, एक्स का वन बट्टा टू है, बोलो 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 वन बट्टा आठ, yes sorry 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 सोलह ना, अभी सोलह बोले आठ लिखा है, डोंट वरी। माइनस का छः, वन बट्टा आठ, वन बट्टा का तीन। ये बात तो अपनी क्लियर है कि मामला अपने अंदर में है, मतलब दो चौकी आठ, दो अट्ठी सोलह और तीन दूनी का छः और दो चौकी आठ। यस आएगा, रिजल्टेंट आएगा, मतलब वन बट्टा का चार, वन बट्टा आठ, वन बट्टा चार, ये दोनों को भेजिए, आंसर माइनस का वन बट्टा आठ टी के लिए, माइनस वन बट्टा का आठ। ये चीज समझ में आ रहा है, टी का निकल चुका है माइनस वन बट्टा आठ। आगे काम करना बाकी है अभी, अपने को क्या करना, बस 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 ये निकल गया ना, ये खेल हो गया, बस यही करना। मैं छोटा सा काम करूं, मैं छोटा सा काम करूं, मैं इस साइड को मिटाता हूं अभी, बड़ी प्यारी सी चीज़ है, मैं इसे मिटाऊंगा फिर काम करूंगा, फिर काम करूंगा, मैं फिर काम करूंगा, रुकने वाला नहीं हूं अभी, रुकने वाला नहीं हूं अभी, इस पे काम करके ही रुकूंगा, रुकूंगा इस पे काम करके। टी निकल चुका है। देखिए स्टूडेंट, आर टी माइनस का स्क्वायर, क्योंकि आर यहां पर मैं एक बड़ी प्यारी सी चीज लिखता हूं, और आर का जो वैल्यू है वो तो ग्रेटर देन है, लेस देन है, कहाँ गया भाई आर, ये रहा आर का वैल्यू माइनस नौ बट्टा का नाइन है, मतलब लेस देन है। अगर ये लेस देन है तो R T minus S square निकाल लेता हूं, ये चेक कर लेते क्या होता, आर टी माइनस का एस स्क्वायर, बड़ी प्यारी सी चीज है। आर का वैल्यू बोलो भाई, आर का वैल्यू, आर का वैल्यू कहाँ है, ऊपर में माइनस वन बट्टा का नाइन, टी का वैल्यू माइनस एक बट्टा का आठ और एस का वैल्यू पता नहीं है माइनस वन बट्टा ट्वेल्व। बड़ी मेहनत से निकाले ये सबको, माइनस वन बट्टा का ट्वेल्व का square, value putting then solve. अब यहां पर नौ अट्ठी बहत्तर माइनस का बारह का एक सौ चौवालीस, लघुत्तम एक सौ चौवालीस मतलब दो माइनस का एक, एक बट्टा का चौवालीस। क्या आया ये? आप बोलेंगे भाई आर टी माइनस का एस स्क्वायर तो जीरो से बड़ा है, इस रूल को फॉलो किया, देन मैक्सिमम होगा एट ए बी पॉइंट पर, एंड वैल्यू जो होगा एफ ऑफ एक्स वाई पे, मान ली, माना नहीं है, यह है एफ ऑफ एक्स वाई ना, यही ना। आइए मैं आपको दिखा दूं, चूंकि मैक्सिमम होगा, एज मैक्सिमम होगा, चूंकि मैक्सिमम होगा या कह दिया ना मैक्सिमम, तो ये अपना होगा मैक्सिमम होगा एट ए बी पॉइंट, मतलब वन बट्टा टू, वन बट्टा थ्री। फाइनली क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन ये है ना, एफ ऑफ एक्स वाई मतलब बराबर का एफ ऑफ वन बट्टा टू वन बट्टा का थ्री। देखिए स्टूडेंट एक्स वाई ना, आइए इसमें पुट करिए, मतलब ये वन बट्टा का आपका दो का पावर तीन कितना हो जाएगा, आठ बन जाएगा, वाई स्क्वायर है वन बट्टा नाइन बन जाएगा, वन माइनस का वन बट्टा टू माइनस का वन बट्टा थ्री, नौ अट्ठी बहत्तर लघुत्तम छः माइनस का द्वितीय छः तीन दुना का छः। देखिए मैं इस चीज को मिटा देता हूं, ये चीज को अपन मिटाया, धीरे धीरे सब काम करेंगे, धीरे धीरे मंजिल तो करीब है ही है, मंजिल करीब है। ये बहत्तर है ना, बहत्तर है ना, दिक्कत नहीं है, बस दिक्कत नहीं है। वन बट्टा बहत्तर, ऊपर देखिए तीन, छः में से पांच गया तो एक, अब तो गुना कर लो, छः दूनी बारह के दो एक, सात छक्के बयालीस एक तैतालीस, और छः में से पाँच गया एक, चार सौ बत्तीस। मैक्सिमम वैल्यू निकला, मैक्सिमम निकला किस पॉइंट पे, एट वन बट्टा टू वन बट्टा थ्री। मैंने रूल को फॉलो किया, काम किया। आगे बहुत सारी क्वेश्चन होगी जो आप बना सकते हैं, ये बहुत फेमस क्वेश्चन था। और इसी के साथ आपका Differential calculus आज खत्म हो चुका है, ये लास्ट लेक्चर था। ओके, तो चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रहने देंगे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, काफ़ी इंटरेस्टिंग था। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।